तमिलनाडु में चुनावी हलचल तेज है, तो ऐसे में आरोप प्रत्यारोप का दौर भी जोरों पर है। बीते दिन जहां DMK की सांसद कनिमोझी ने पलानी स्वामी सरकार पर निशाना साधा था और BJP पर जनता को बांटने का आरोप भी लगाया था, तो अब AIMIM के प्रमुख Asaduddin Owaisi ने AIADMK, DMK और शिवसेना को आड़े हाथों लिया है। तो ऐसा क्या कहा Asaduddin Owaisi ने, देखिए ये रिपोर्ट।
चुनावी माहौल है, प्रचार अभियान का दौर जोरों पर है। इसी बीच हर पार्टी सत्ता में वापसी की उम्मीद लगाए हुए है। ऐसे में पार्टी के नेता अब प्रचार अभियान में जुट गए हैं। वहीं प्रचार अभियान के साथ साथ अब बयानबाजी का दौर भी तेज हो रहा है। अब इसी बीच शुक्रवार को Chennai में प्रचार अभियान के दौरान ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी AIMIM के प्रमुख Asaduddin Owaisi ने ऑल इंडिया अन्ना द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम यानी AIADMK सहित द्रविड़ मुन्नेत्र कड़गम यानी DMK और शिवसेना पर जमकर निशाना साधा है। ओवैसी ने AIADMK को निशाने पर लेते हुए कहा है कि AIADMK अब मैडम जयललिता की पार्टी नहीं रही है। उन्होंने अपनी पार्टी को भारतीय जनता पार्टी से हमेशा दूर रखा। अब ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की गुलाम बन गई है। वहीं DMK और शिवसेना पर भी निशाना साधते हुए ओवैसी ने कहा कि मैं पूछना चाहता हूं कि क्या आज DMK भी शिवसेना से सहमत है? मुझ पर और दिनाकरण साहब पर आरोप लगाया जाता है कि मैं BJP की बी टीम हूं, लेकिन शिवसेना को सत्ता में मदद करने वाली कांग्रेस खुद DMK के साथ बैठी है। क्या DMK मुझे धर्मनिरपेक्षता की अपनी परिभाषा बता सकती है? कांग्रेस महाराष्ट्र में शिवसेना का समर्थन कर रही है। DMK के मुताबिक क्या शिवसेना धर्मनिरपेक्ष है? बता दें कि राज्य में AIMIM ने टीटीवी दिनाकरन की पार्टी अम्मा मक्कल मुन्नेत्र कड़गम यानी एएमएमके के साथ गठबंधन किया है, जिसके चलते शुक्रवार को Chennai में प्रचार अभियान के दौरान उन्होंने अपने गठबंधन का बचाव किया। साथ ही उन पर ऐसे आरोप भी लगते रहे हैं कि ओवैसी BJP की बी टीम का हिस्सा हैं। ऐसे में ओवैसी आए दिन इस बात पर अपनी सफाई देते रहते हैं। इसी कड़ी में शुक्रवार को प्रचार अभियान के दौरान उन्होंने जमकर पार्टियों को निशाने पर लिया। इन बयानों के बाद AIADMK, DMK और शिवसेना इस पर अपनी क्या प्रतिक्रिया देती है, ये तो समय आने पर ही पता चलेगा। db live ki report.